What's up guys, this is Deepak. Welcome to the lesson number 4 of YouTube ads. पिछले वीडियो में हमने बात कर लिया जो भी टारगेटिंग ऑप्शंस अवेलेबल थे उसके बारे में, राइट? हमने पिछले वीडियो में बात कर लिया था नेटवर्क्स के बारे में, राइट? हमने बात कर लिया था नेटवर्क्स के बारे में, इन ऑप्शंस के बारे में हमने बात कर लिया है ऑलरेडी। हमने लैंग्वेजेस के बारे में बात कर लिया था, ओके? लोकेशंस के बारे में इन डिटेल बात कर लिया था, राइट? डेमोग्राफिक्स के बारे में भी हमने पिछले वीडियो में ऑलरेडी बात कर लिया है, राइट? एंड इस वीडियो में कुछ और भी टारगेटिंग ऑप्शंस अवेलेबल हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे इन डिटेल। इस वीडियो में हम बात करेंगे Audience के बारे में, ओके? देन बात करेंगे हम Keywords के बारे में, ये जो टारगेटिंग ऑप्शंस अवेलेबल है। देन हम बात करेंगे Topics के बारे में, एंड देन हम बात करेंगे प्लेसमेंट्स के बारे में, राइट? तो इस वीडियो में हम शुरुआत करेंगे, सबसे पहले बात करेंगे Keywords के बारे में, देन बात करेंगे Topics के बारे में, एंड देन हम बात करेंगे प्लेसमेंट्स के बारे में, राइट? एंड इन लास्ट हम बात करेंगे ऑडियंसेस के बारे में इन डिटेल, ओके? तो स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले बात करेंगे Keywords के बारे में, राइट? तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि Keywords क्या होता है, राइट? Keywords क्या होता है? सपोज करो आप जो कुछ भी बेच रहे हो, जो कुछ भी सेल कर रहे हो, आपकी जो भी सर्विसेज हैं, जो भी प्रोडक्ट्स हैं, ओके, या फिर जिस भी टॉपिक के ऊपर एड रन करना चाहते हो, ओके, उससे रिलेटेड आपको Keywords ढूंढने हैं, राइट? एंड उन Keywords को यहाँ पे लिख देने हैं। सपोज करो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ओके, एंड यहाँ पे आपको लिख देने हैं, राइट? सपोज करो आप बॉडी बिल्डिंग से रिलेटेड कुछ प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, ओके, तो सिंपल आप यहाँ पे लिख दोगे keyword body building, right? And YouTube उसी Keywords के अराउंड आपकी एड दिखाएगा, ओके? एंड आप यहाँ से कीवर्ड के आइडियाज़ ले सकते हो। सपोज करो यहाँ पे मैं लिखता हूँ बॉडी बिल्डिंग, सिंपल पेस्ट करता हूँ यहाँ पे एंड यहाँ पे आके क्लिक करता हूँ एक बार, ओके? तो जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे बहुत सारे Keywords आ रहे हैं। See, body building, body building, workout body builder, fitness body building, बहुत सारे Keywords आपको मिल जाएंगे, राइट? एंड कौन कितना ज़्यादा रेलेवेंट है उसके अकॉर्डिंग आप ऐड कर सकते हो। सपोज करो मैं बॉडी बिल्डिंग यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ऐड हो गया, इसे यहाँ पे क्लिक करता हूँ सी ये सारा का सारा यहाँ पे ऐड होता जा रहा है, ओके। एंड देन आप कर लोगे यहाँ पे सेव, ओके। तो इन्हीं सारे जो Keywords हैं उसके अराउंड YouTube आपका एड रन करेगा, राइट। तो आप यहाँ पे कीवर्ड लिखोगे एंड यहाँ पे बहुत सारे Keywords आपको दिख जाएंगे, यहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा, ओके। तो मैं फ़िलहाल इसे हटा देता हूँ, ओके। सपोज करो आपकी कोई वेबसाइट है, उसके अकॉर्डिंग भी आप आइडिया ले सकते हो, राइट। मैं इसे हटाता हूँ यहाँ से, ओके। एंड सपोज करो इस वेबसाइट को मैं करता हूँ कॉपी, ओके, मैंने इसे किया कॉपी एंड यहाँ आकर के कर दिया पेस्ट, राइट। इसे मैं हटा देता हूँ एंड यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे अपने आप ही बहुत सारे Keywords आ रहे हैं, राइट। आप वेबसाइट के थ्रू भी कर सकते हो ऐसा, ओके। एंड यहाँ से आप ऐड कर सकते हो best body building exercise, men's body building, right. तो आप इस तरह से Keywords का इस्तेमाल कर सकते हो, राइट। आप यहाँ से क्या कर सकते हो तो ऐड ऑल आइडियाज़, सारे के सारे Keywords यहाँ पे अगर यहाँ पे क्लिक करोगे, सारे के सारे जितने भी Keywords यहाँ पे आपको दिख रहे हैं सब के सब यहाँ पे ऐड हो जाएंगे, राइट। एंड अगर सारे के सारे आप ऐड नहीं करना चाहते हो तो आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो, राइट। तो ये था कीवर्ड, राइट। अब आगे हम बात करते हैं दूसरे टारगेटिंग ऑप्शंस के बारे में। आगे हम बात करते हैं Topics के बारे में, ओके। तो मैंने सिंपल यहाँ पे क्लिक किया Topics पे, राइट। एंड आप जो भी सर्विस है आपका, राइट, सपोज करो आपका इंडस्ट्री है एंटरटेनमेंट, ओके, तो आप सिंपल एंटरटेनमेंट यहाँ पे आप सेलेक्ट करोगे एंड YouTube क्या करेगा कि इसी टॉपिक के अराउंड आपका जो एड है वो रन करेगा, राइट। सपोज करो आपका टॉपिक है ब्यूटी से रिलेटेड, ब्यूटी एंड फिटनेस, तो मैं सिंपल यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ओके। एंड इस ब्यूटी में क्या है, आप सिंपल ब्यूटी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, तो इसके अराउंड जो भी Keywords होंगे उन सारे Keywords पे YouTube आपका ऐड दिखाएगा, राइट। एंड यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे और भी बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं ब्यूटी एंड फिटनेस के अंदर, body arts, beauty service, right, hair care, weight loss, body art, okay, ये सारे के सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। तो इसके अराउंड YouTube आपका ऐड दिखाएगा, तो आप टॉपिक सेलेक्ट कर सकते हो, राइट। एंड टॉपिक आप यहाँ पे लिख भी सकते हो, राइट, आपको जिस भी टॉपिक के अंदर ऐड दिखाने हैं, ओके। सपोज करो स्पोर्ट्स से रिलेटेड आपको ऐड दिखाने हैं, इसके अंदर अगेन आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, राइट। तो आप ऐसा कर सकते हो, बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे आ रहे हैं, motor sports, international sports, individual sports, okay. तो ये सारे ऑप्शंस आपको दिख जाते हैं। तो आप अच्छे से इसका इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत सारे ऑप्शंस हैं, ऑनलाइन कम्युनिटीज़, होम गार्डन, ये सारे के सारे Topics आपको मिल जाते हैं एंड आप इसके अकॉर्डिंग ऐड दिखा सकते हो, राइट। अब हम बात करते हैं प्लेसमेंट्स के बारे में, ओके। तो सिंपल मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ओके। प्लेसमेंट्स क्या होता है, ये बहुत ही अमेजिंग चीज़ है, राइट। आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे ऑप्शंस है। यहाँ पे लिखा आ रहा है YouTube channels, YouTube videos, okay, video lineups, website, apps, apps categories, right. अब इसका क्या मतलब हुआ, अब ध्यान से समझना। सपोज करो आप किसी स्पेसिफिक चैनल पर ही ऐड दिखाना चाहते हो तो आप ये कर सकते हो। YouTube वीडियोस का क्या मतलब हुआ, आप किसी स्पेसिफिक वीडियो पे ऐड दिखाना चाहते हो तो आप ऐसा कर सकते हो, लेकिन आप किसी स्पेसिफिक वीडियो पे ऐड दिखाना चाहते हो तो इसके लिए ये ज़रूरी है कि जिस वीडियो पे आप ऐड दिखाना चाहते हो उसके जो क्रिएटर हैं उसने अपने वीडियो को मोनेटाइज कर रखा हो, राइट। तो आप ऐसा कर सकते हो, राइट। वीडियो लाइनअप्स में आप ऐड दिखाना चाहते हो तो आप ऐसा कर सकते हो। किसी वेबसाइट पे अगर आप ऐड दिखाना चाहते हो तो आप ऐसा भी कर सकते हो। किसी ऐप्स के अंदर आप ऐड दिखाना चाहते हो तो आप ऐसा कर सकते हो। आपको ऐप्स की बहुत सारी कैटेगरीज यहाँ पे दिख रही हैं, राइट। तो मैं यहाँ पे जस्ट क्लिक करता हूँ, राइट, एंड यहाँ पे देखो गूगल प्ले, पहले तो एप्पल ऐप स्टोर, राइट, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं आपको, ओके। गूगल प्ले, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं आपको, ओके। आर्ट एंड डिज़ाइन से रिलेटेड जो ऐप्स होंगे, ऑटो व्हीकल ब्यूटी से रिलेटेड जो एप्लीकेशंस होंगे उसके अंदर आप दिखा सकते हो ऐड, राइट। एंड बहुत सारी ऑप्शंस मिल रही हैं। गेम से रिलेटेड जो एप्लीकेशंस हैं, ओके, उसके अंदर ऐड दिखा सकते हो। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, action games, adventure game, right. तो इससे रिलेटेड आप तो आप ये सारी एप्लीकेशंस में भी ऐड दिखा सकते हो। ये सारे ऑप्शंस आपको मिल जाती है, ओके। तो ऐप कैटेगरीज हमने देख लिया। अब ऐसा करके देखते हैं। सपोज करो अब मैं आ जाता हूँ YouTube पे, ओके, एंड यहाँ पे सर्च करता हूँ body building, body building, and यहाँ पे बहुत सारी वीडियोस आ रही हैं, राइट। तो सपोज करो मैं इस वीडियो पे ऐड दिखाना चाह रहा हूँ, ओके, तो इसे क्लिक करता हूँ।
इसे स्किप कर लेते हैं, राइट। एंड इसका यूआरएल यहाँ से कॉपी किया एंड यहाँ पे सिंपल आपको कर देना है पेस्ट। अब यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है YouTube videos, right, and यहाँ से इसे सेलेक्ट कर लेना है एंड दैट्स इट। आप इस वीडियो पे ऐड दिखा सकते हो। अब हम बात करेंगे Audience के बारे में। ओके, तो मैं Audience पे आता हूँ, इसे क्लिक करता हूँ, राइट, एंड यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, search, ideas and browse, right. तो सर्च यहाँ पे लिखा हुआ है, सपोज करो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ body building, body building search किया, राइट। अब यहाँ पे बहुत सारे Keywords आ रहे हैं, बहुत सारे Keywords आ रहे हैं। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, in market audiences, right, and उसके नीचे आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है weight and strength training equipment, right. ये जो कीवर्ड है, अब यहाँ पे समझते हैं कि इन मार्केट Audience किसे बोलते हैं। इन मार्केट Audience, अभी जितने भी लोग गूगल पे जितने भी Audience एक्टिविटी कर रहे हैं, राइट, एंड जो कुछ भी सर्च कर रहे हैं, सपोज करो अभी बहुत सारे लोग हैं गूगल पे, राइट, एंड वो बहुत सारी चीज़ें सर्च कर रहे होंगे, डिफरेंट प्रोडक्ट से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें सर्च कर रहे होंगे, डिफरेंट सर्विसेज से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें सर्च कर रहे होंगे। तो ये जो एक्टिवली सर्च कर रहे हैं, राइट, इन सारे Audience को हम बोलेंगे इन मार्केट Audience, राइट। तो यहाँ पे लिखा हुआ है in market audience, right, weight and strength training equipment, मतलब ये जो कीवर्ड है, राइट, ये अभी सर्च किया जा रहा है, ये अभी सर्च में है। एंड यहाँ पे जैसे ही आप इसे बस ला के छोड़ दो यहाँ पे, राइट, तो आपको ये पता चल जाएगा कि वीकली कितने इंप्रेशंस आ रहे हैं इस Keywords पे, एंड इस Keywords को यहाँ से सेलेक्ट करके आप ऐड दिखा सकते हो इस पे, राइट। एंड then मैं आता हूँ आइडियाज़ पे, राइट। तो इस कीवर्ड से रिलेटेड जितने भी आइडियाज़ आपको मिल सकते हैं, बहुत सारे इस Keywords के अराउंड बहुत सारे आपको अलग-अलग Keywords मिल जाएंगे, इसको भी सेलेक्ट करके आप इस पे ऐड दिखा सकते हो, राइट। तो मैं अगेन सर्च पे आता हूँ, ओके, तो आप इसका मतलब समझ गए। अब मैं आता हूँ ब्राउज पे, राइट, अब मैं आता हूँ ब्राउज पे, एंड ब्राउज पे आपको ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं, फाइव ऑप्शंस मिलते हैं। सबसे पहला ऑप्शन हु दे आर, आप जिसे भी ऐड दिखाना चाहते हो वो कौन है, right. What their interest and habits are, आप जिसे भी ऐड दिखाना चाहते हो उसका लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट क्या है, राइट। मैं जैसे ही यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे एफिनिटी Audience लिखा हुआ है। एफिनिटी Audience का मतलब क्या हुआ कि आप जिसे भी ऐड दिखाना चाहते हो, जिस भी Audience को, उसका लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट क्या है, राइट, किस चीज़ में उसका इंटरेस्ट है, ओके। अब आगे देखते हैं what they are actively searching और प्लानिंग। सी इन मार्केट, मैंने आपको पहले ही बताया था in market audience, right. In market का मतलब क्या हुआ कि एक्टिवली लोग क्या सर्च कर रहे हैं, राइट। इसमें क्या आप देखोगे, आपका जो भी प्रोडक्ट या फिर सर्विस है उससे रिलेटेड भी बहुत सारी ऐसी Audience होगी जो बहुत सारी चीज़ें सर्च करते होंगे, राइट। आपका भी कुछ सर्विस होगा, आपका भी कुछ प्रोडक्ट होगा, तो उससे रिलेटेड सर्च करते होंगे लोग, राइट। तो आपका जो सर्विस या फिर प्रोडक्ट है उससे रिलेटेड Keywords आपको इसमें ढूंढने हैं, राइट, एंड देन आप उस पर ऐड दिखा सकते हो, ओके। आगे देखते हैं how they have interacted with your business. आप यहाँ से रीमार्केटिंग कर सकते हो, राइट, एंड कंबाइंड Audience. आपने जो भी Audience पहले बनाया है, राइट, उन सारे Audience को यहाँ से आप कंबाइन कर सकते हो, ओके। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ डिटेल डेमोग्राफिक्स, राइट। यहाँ पे क्या है, पेरेंटल स्टेटस। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे फोर ऑप्शंस मिल रहे हैं आपको, okay, parental status, marital status, education, okay, home ownership status. तो मैं सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करता हूँ, राइट। अगेन यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है पेरेंट्स, राइट। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं, parents of infants, right, parents of toddlers जिनके बच्चे वन टू टू इयर्स के हैं, पेरेंट्स ऑफ प्री स्कूलर्स जिनके बच्चे प्री स्कूलर्स हैं, मतलब थ्री टू फोर इयर्स के हैं, पेरेंट्स ऑफ प्राइमरी स्कूलर्स जिनके बच्चे फाइव टू इलेवन ईयर्स के हैं, उन सबको ऐड दिखा सकते हो। पेरेंट्स ऑफ टीन्स जिनके बच्चे ट्वेल्व टू सेवनटीन ईयर्स के हैं, राइट, इन सबको आप ऐड दिखा सकते हो। अब यहाँ पे सपोज करो मैं इसे यहाँ पे लाके छोड़ देता हूँ, तो यहाँ पे साइड में आपको दिख रहे हैं impressions, five billion to ten billion impressions weekly आते हैं इस Keywords पे, राइट। तो आप इस पे ऐड चला सकते हो, ओके। तो आप इम्प्रेशंस का आइडिया यहाँ पे लगा सकते हो, ओके। इम्प्रेशंस क्या होता है, रीच क्या होती है, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, ओके। तो मैं अभी इसे करता हूँ बैक, राइट। अगेन मैं इस पर क्लिक करता हूँ एंड देन मैं क्लिक करता हूँ मैरिटल स्टेटस, ओके, यहाँ पे क्लिक किया। अब यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे अगेन तीन ऑप्शंस दिख रहे हैं, single, in relationship and married. ऐसे लोग जो कि सिंगल है उन्हें आप ऐड दिखा सकते हो, राइट। यहाँ पे इंप्रेशंस का आइडिया लगा सकते हो कि आ, इस कीवर्ड पे कितने इंप्रेशंस आ रहे हैं वीकली, ओके। यहाँ इन रिलेशनशिप, जो रिलेशनशिप में है उन्हें आप ऐड दिखा सकते हो, जो मैरिड है उन्हें आप ऐड दिखा सकते हो, ओके। तो यहाँ से सेलेक्ट करके आप उन्हें ऐड दिखा सकते हो, राइट। अब मैं एजुकेशन पे क्लिक करता हूँ, राइट। एजुकेशन पे जैसे ही जैसे ही एजुकेशन पे क्लिक किया, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नीचे और दिख रहा है, राइट, करंट यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स, जो भी अभी करंटली यूनिवर्सिटी में है उन्हें आप ऐड दिखा सकते हो, राइट। एंड नीचे जो ऑप्शन है highest level of education attainment, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ अगेन, तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सेकेंडरी स्कूल लीवर, जो कि सेकेंडरी स्कूल लीवर है उन्हें आप ऐड दिखा सकते हो, right. Advance degree, okay, bachelors degree, इन सारे लोगों को आप ऐड दिखा सकते हो, राइट। तो मैं अब यहाँ पे क्लिक करता हूँ होम ओनरशिप स्टेटस, यहाँ पे क्लिक किया, राइट। अब जो भी होम ओनर्स हैं उन्हें आप ऐड दिखा सकते हो, जो भी रेंटर्स हैं, राइट, उन्हें आप ऐड दिखा सकते हो यहाँ से, राइट। तो इन ऑप्शंस के बारे में हमने बात कर लिया। अब देखते हैं what their interest, interest and habits के अकॉर्डिंग आप ऐड दिखा सकते हो। जो भी आपके Audience है उनका लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट क्या है उसके अकॉर्डिंग आप ऐड दिखा सकते हो, राइट। सबसे पहला ऑप्शन आ रहा है बैंकिंग एंड फाइनेंस, राइट। तो इस पे मैंने क्लिक किया, राइट। एंड एविड इन्वेस्टर्स, जो भी इन्वेस्टमेंट में इंटरेस्ट रखते हैं आप उन्हें ऐड दिखा सकते हो। यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है, राइट। अब सेकेंड ऑप्शन पे जाते हैं, beauty and wellness, right. Beauty वगैरह में जो भी इंटरेस्टेड लोग हैं उन्हें आप ऐड दिखा सकते हो, ओके। फ्रिक्वेंटली विजिट सैलून्स, जो भी सैलून्स में जाते हैं, इंटरेस्ट रखते हैं, ओके, उन्हें आप ऐड दिखा सकते हो। आगे देखते हैं food and drinking, coffee shop regular, जो भी रेगुलरली कॉफ़ी शॉप वगैरह में जाते हैं उन्हें आप ऐड दिखा सकते हो। फास्ट फूड क्रेवर्स, ओके, इन सारे के सारे Audience को आप ऐड दिखा सकते हो, राइट। होम एंड गार्डन, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो अगेन बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं, बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे मिल रहे हैं। Technology, sports, fitness, sports, fitness, travel, यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिल रहे हैं। जो भी ट्रैवलर्स है, राइट, उन्हें आप टारगेट कर सकते हो। व्हीकल्स एंड ट्रांसपोर्टेशन, राइट, इन सारे Audience को आप यहाँ से टारगेट कर सकते हो। ओके, तो अब आगे देखते हैं lifestyles, hobbies, okay, media and entertainment. Suppose करो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ मीडिया एंड एंटरटेनमेंट पे। बुक लवर्स, जो भी बुक्स पढ़ने में इंटरेस्टेड रहते हैं उन्हें आप ऐड दिखा सकते हो। कॉमिक्स वगैरह पढ़ने में इंटरेस्टेड रहते हैं उन्हें आप ऐड दिखा सकते हो। जो भी गेमर्स हैं, राइट, उन्हें आप ऐड दिखा सकते हो। इनके अंदर, इसके अंदर आपको कैटेगरीज दिख जाती है, एक्शन गेम्स फैंस, ओके, जो भी इंटरेस्ट रखते हैं एक्शन गेम्स में, right, and different different games है यहाँ पे, आप यहाँ से टारगेट कर सकते हो। ओके, तो इस तरह से आप टारगेटिंग कर सकते हो, राइट। तो हमने डिटेल में बात कर लिया ऑडियंसेस के बारे में। ओके, आई होप ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। If you like this video then please subscribe the channel. Thank you so very much.